Dream Classes के नोट्स को खरीदने के लिए हमें आप इस नंबर पे संपर्क करें, कॉल करें। ऑल सब्जेक्ट की फीस मात्र चार सौ निन्यानवे है। अगर आप इस नोट्स को खरीदते हैं तो आपको लाइव क्लास मुफ्त दी जाएगी और क्रैश कोर्स फ्री रहेगा। तो चार सौ निन्यानवे में ऑल सब्जेक्ट है। इस बार अगर बोर्ड का एग्जाम देने वाले हैं जल्दी से संपर्क।
Hello students, welcome to Dream Classes. तो 2020 की परीक्षा के लिए बोर्ड के द्वारा जो मॉडल सेट तैयार किया गया है, आज हम उसका सॉल्यूशन करेंगे। पिछले वीडियो में हमने क्वेश्चन एक से लेकर क्वेश्चन 30 तक एकदम बिल्कुल फुल कॉन्सेप्ट हमने सॉल्यूशन करके आपको दिया था। आज हम लोग 31 से चलेंगे और ये जो मॉडल सेट है ये बोर्ड के थ्रू, ठीक है, तैयार किया गया मॉडल सेट है, जिसमें कहा गया है कि इस बार जो 2020 का 20 की परीक्षा होगी बारहवीं की, उसमें इसी तरह के क्वेश्चंस, बिल्कुल इसी आधार पे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जिसका हम आप लोग को फुल कॉन्सेप्ट सॉल्यूशन दे रहे हैं। पिछले वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर वन टू थर्टी करा था, आज हम थर्टी वन से चलेंगे। ये क्लास ट्वेल्थ के मैथमेटिक्स का मॉडल पेपर है और I mean sorry model set है, और हमारे साथ है धनंजय सर जो आज इस मॉडल सेट का सॉल्यूशन करेंगे। उम्मीद है कि इस वीडियो में स्टार्टिंग टू एंड तक रहेंगे। एक बार शेयर जरूर कर देना इस वीडियो को, ताकि आपके मित्र भी जान सकें कि 2020 की परीक्षा में किस तरह के सवाल बोर्ड में पूछे जाएंगे। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं और बिल्कुल अच्छे से इस वीडियो में बने रहिए आप लोग। 31 से लेकर 60 तक हम इसका सॉल्यूशन करेंगे।
Hello students, welcome to Dream Classes. हम थर्टी वन से इसका सॉल्यूशन स्टार्ट करने वाले हैं। तो यहाँ पे क्या है, thirty num thirty one number question जो है आपका sine square x minus cos square x बटा sine square x into cos square x का समाकलन एक्स के सापेक्ष निकालना है। तो इसका सॉल्यूशन के लिए क्या कीजिए ना आप कि अंश बटा हर कर दीजिए। जैसे साइन, जैसे है हमारा साइन स्क्वायर एक्स और अपॉन जो है sine square x into cos square x, इस प्रकार से आप अंश बटा हर में बांट दोगे तो ये जो है ना sine square sine square x cut जाएगा और पहला पार्ट जो है ये सेक स्क्वायर एक्स में बदल जाएगा और सेक स्क्वायर एक्स का समाकलन टेन एक्स होता है और माइनस आपका कॉसेक स्क्वायर एक्स का समाकलन जो होता है कॉट एक्स होता है। इस प्रकार से इसका जो है आंसर हमारा जो है ऑप्शन नंबर ए होगा।
चलिए, तो पहला क्वेश्चन का आंसर हो गया ए। बेटा ये सर अगला क्वेश्चन। हाँ, तो अब हम लोग थर्टी टू पर चलते हैं, क्योंकि थर्टी क्वेश्चन का ऑलरेडी कल सॉल्यूशन कर दिए थे हम।
देखिए थर्टी टू नंबर क्वेश्चन जो है हमारा जो है इसको नवरत्न फार्मूला बोला जाता है, उसी से लिया गया है, डायरेक्ट ये फार्मूला लिया गया है। थर्टी टू है जो वो ये है वन बटा a square minus x square का समाकलन जो होता है, ये ऑप्शन नंबर जो हमारा डी जो है इसका आपका करेक्ट आंसर होगा जी। ठीक है, one by two a log a minus x बटा वन प्लस एक्स प्लस के, ठीक है।
One by two a log इस तरह बटे
इसमें थोड़ा सा क्या है ना कि प्लस माइनस का हेर फेर रहता है, उसको आप लोग थोड़ा सा देख लीजिएगा, ठीक है। ऐसे मेरे हिसाब से इस क्वेश्चन का जो आंसर होना चाहिए, ठीक है, वो आपका थर्टी टू नंबर जो है डी होना चाहिए, ठीक है।
डी।
चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
अगले
आपका थर्टी थ्री, ये जो है एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर का समाकलन जो है ये हमारा एक्स के सापेक्ष है और ये निश्चित समाकलन से लिया गया है। तो हमारा एक्स स्क्वायर का जो समाकलन होता है ये हमारा एक्स क्यूब बटा थ्री होता है, ठीक है। और यहाँ पे हमारा लोअर लिमिट जो है दो है, अपर लिमिट थ्री है। तो इस प्रकार से पहले अपर लिमिट का मान बैठाइएगा, तीन तिया नौ तिया सत्ताईस, ठीक है।
बटे तीन।
और माइनस जो होगा ये हो जाएगा दो पे घात तीन तो आठ, और बट्टा जो होगा ये तीन होगा, ये उन्नीस बटा आपको आएगा तीन, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है।
चलिए तो क्वेश्चन नंबर कितना, थर्टी थ्री सर। थर्टी थ्री का करेक्ट आंसर आपको दिख रहा है तीन नंबर होगा सी। थर्टी फोर में हम लोग आते हैं।
थर्टी फोर क्वेश्चन जो है आपका जो है इस बार जो है आपके परीक्षा में आपका भी वी आई क्वेश्चन साबित हो सकता है, ठीक है। चूँकि ये क्वेश्चन जो है काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और ये कहता है sine to the power five x का समाकलन एक्स के सापेक्ष माइनस पाई बाई टू से आपका प्लस पाई बाई टू है। तो ये हमारा जो है आपका ऑड फंक्शन है जी, ये जो हमारा है ऑड फंक्शन है, इस तरह का समाकलन निश्चित समाकलन होता है। तो ऑड फंक्शन में यदि लिमिट माइनस ए से प्लस हो तो इसका वैल्यू जीरो होता है, ठीक है, इसलिए इसका ऑप्शन ए जो है करेक्ट आंसर है,
अच्छा चौंतीस का ए, पैंतीस भी दिख रहा है,
चौंतीस का ए। थर्टी फाइव, तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। थर्टी फाइव में है tan inverse x plus cot inverse x, इसका वैल्यू पाई बाई टू के बराबर होता है, ठीक है। और एक्स का समाकलन आपका हो जाएगा, डी एक्स का समाकलन हो जाएगा एक्स, तो यहाँ पर वन रख दीजिए, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो है इसका करेक्ट आंसर है, Pi by two.
pi by two. Thirty six,
अब क्या है, हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो ये थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स में क्या है, ये हमारा जो है ना अवकलन समीकरण से लिया गया है, जिसको डिफरेंशियल इक्वेशन कहते हैं। इसमें डिग्री, डिग्री पूछता है, तो इसमें हाईएस्ट पहले डेरिवेटिव्स खोजेंगे, तो हाईएस्ट डेरिवेटिव्स जो है हमारा है थर्ड, जिसको बोलते हैं थर्ड डेरिवेटिव्स, और उस पर पावर देखेंगे तो यहाँ पर जो है ये डी क्यू बाई और डी एक्स क्यू का पावर वन है, वही आपका डिग्री कहलाएगा। इसका थर्टी सिक्स का आंसर होगा ए।
छत्तीस का ए आंसर हो गया स्टूडेंट। चलिए थर्टी सेवन सर।
थर्टी सेवन जो है जो है क्वेश्चन आपका अवकलन समीकरण से ही लिया गया है। इसमें क्या है ना, ऑर्डर यानी कोटि पूछता है, तो इसमें देखेंगे हाईएस्ट डेरिवेटिव्स कौन है, तो सेकेंड डेरिवेटिव्स है d two y by d x two, तो ये आपका सेकेंड ऑर्डर का डेरिवेटिव्स है, इसलिए इसका आंसर जो होगा बी होगा।
चलिए आंसर हो गया हमारा दो, थर्टी सेवन का। अब हम लोग थर्टी एट पर आते हैं।
थर्टी एट क्वेश्चन भी जो है ना हमारा अवकलन समीकरण से लिया गया है। ये हमारा जो है वेरिएबल सेपरेबल मेथड है ना, वेरिएबल सेपरेबल, वेरिएबल, ठीक है, याद रखिएगा स्टूडेंट्स, वेरिएबल और सेपरेबल, वेरिएबल और सेपरेबल मेथड का इसमें इस्तेमाल किया गया है, ठीक है। इसमें चर राशि को अलग अलग किया जाता है, तो d y by one plus y square बराबर डी एक्स बटा वन प्लस एक्स स्क्वायर, दोनों तरफ समाकलन का चिन्ह लगाइएगा तो टेन इनवर्स वाई बराबर टेन इनवर्स एक्स प्लस के आएगा, तो थर्टी एट का आंसर जो है आपका सी होगा।
चलिए, तो इसका आंसर हो गया थर्टी एट का सी, बिल्कुल नोट करिएगा अपनी कॉपी में। थर्टी नाइन
थर्टी नाइन क्वेश्चन भी आपको हमारा जो है ये आपका बोर्ड मॉडल इस तरह का क्वेश्चन साबित हो सकता है, ठीक है, ये भी भी आई क्वेश्चन साबित हो सकता है आपका, क्योंकि यहाँ पर जो है ना हमको जो कह रहा है समाकलन गुना गुणांक कह रहा है, इंटीग्रेशन फैक्टर, ये जो होता है e to the power p into d x होता है। इस फार्मूला पर आप बैठाओगे तो सॉल्यूशन पा लोगे। यहाँ पर जो है हमारा y का गुणांक माइनस वन है, तो e to the power सिर्फ माइनस डी एक्स का समाकलन हम निकाल देंगे, जो कि हमारा e to the power minus x आएगा जी, ठीक है। इसलिए इसका ऑप्शन जो होगा सी नंबर जो है करेक्ट आंसर होगा, सी जो है आपका करेक्ट आंसर है इसका, ठीक है,
पहले मिटा लीजिए। थर्टी नाइन का सी।
थर्टी नाइन का सी।
चलिए अगला क्वेश्चन।
अब हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ना चाहेंगे। ये भी हमारा अवकलन समीकरण से क्वेश्चन लिया गया है। तो यहाँ आपका जो फोर्टी नंबर क्वेश्चन है, ये फोर्टी नंबर क्वेश्चन जो है इसमें क्या है ना कि हमारा बायां पक्ष जो है दो चर राशि का, दो चर राशि के गुणनफल का हमारा अवकलन दिया हुआ है, ठीक है। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन का जो सॉल्यूशन होता है हमारा जो होता है y equal to x cube plus k x आएगा, ठीक है। इसका कैलकुलेशन करके आप लोग देख लीजिएगा, इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा हमारा बी होगा।
चलिए, हर क्वेश्चन का यहाँ पे स्क्रीन पे सॉल्यूशन करना पॉसिबल नहीं, इसलिए थोड़ा थोड़ा आप लोग भी मदद करिए और कंप्रोमाइज़ करिए, बाकी सॉल्यूशन होते चलेगा।
देखिए फोर्टी वन क्वेश्चन जो है हमारा यहाँ पर है, जे आपका जो है यूनिट वेक्टर है यानी मात्रक सदिश है, तो कोई भी मात्रक सदिश का मॉडुलस जो होता है वह वन के बराबर होता है। तो इस फोर्टी वन का आंसर जो होगा आपका बी नंबर होगा।
चलिए फोर्टी वन का भी होगा, जल्दी से कॉपी में नोट करिएगा।
फोर्टी टू, फोर्टी टू भी हमारा किसी वेक्टर यानी थ्री डी वेक्टर का मॉडुलस कहता है। तो यहाँ पर जो है इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन आप इस प्रकार से कर सकते हो, इस प्रकार से आप कर सकते हो क्या भाई। तो यहाँ पर जो है हमारा यहाँ पर स्क्वायर रूट ले लो, उसके बाद आई का गुणांक एक है तो एक का वर्ग प्लस यहाँ एक का वर्ग जे का गुणांक हो गया और के का गुणांक एक का वर्ग, इस प्रकार से इसका जो होगा अंडर रूट थ्री आएगा इसका आंसर, ठीक है। यानी बयालीस का ऑप्शन नंबर डी जो है ये करेक्ट आपका आंसर होगा।
चलिए।
चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। ये जो है हमारा वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट है, तो यहाँ पर क्या है ना कि 43 ये I डॉट जे है, आई फोर्टी थ्री जो है I डॉट जे, यानी कि यहाँ पे आई और जे के बीच 90 डिग्री का कोण बनेगा, तो आई का मॉडुलस एक और जे का मॉडुलस एक गुना कॉस नाइन्टी है ना, इसका वैल्यू ज़ीरो होगा, यानी 43 का आंसर आपका ए होगा बाबू, ठीक है। चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। तो 44 यहाँ पर कहता है कि which which one of the following is true, निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है। तो यहाँ पर देखेंगे ये हमारा क्रॉस प्रोडक्ट है वेक्टर का, यदि सेम हमारा सेम वेक्टर हो उसका क्रॉस प्रोडक्ट निकाला जाए तो उसका आपका जीरो आता है आंसर, ठीक है। तो यहाँ पर ये इस तरह से हमारा 44 का जो है, इस 44 का आंसर मेरे हिसाब से ए होगा, ठीक है।
A vector into A vector equal to zero vector.
हाँ
काटिए उसको। चलिए।
चलिए हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ना चाहेंगे। 45 ये हमारा क्या है ना, ये बोर्ड मॉडल क्वेश्चन साबित हो सकता है जी।
हाँ।
फोर्टी, फोर्टी फाइव जो है, है ना, बोर्ड मॉडल क्वेश्चन VVI साबित हो सकता है। ये वाई अक्ष की दिक को जिया यानी कि the direction cosine of Y axis, ये जो होता है 0 1 0 होता है, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा।
फोर्टी फाइव का सी।
अब हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ना चाहेंगे। 46 ये भी आपका क्वेश्चन बोर्ड मॉडल साबित हो सकता है, यानी इसको आप VVI कह सकते हो, ठीक है। ये क्वेश्चन हमारा जो है बारहवीं की बोर्ड परीक्षा में काफ़ी महत्वपूर्ण रख होगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि दो सरल रेखाओं की दिक कोज्याएँ L one M one N one और L two M two N two है, परस्पर लंब यानी परपेंडिकुलर है। तो इसमें क्या है ना कि दोनों का हमारा गुणनफल डायरेक्शन रेशियो यानी कि L one into L two plus है ना, इस प्रकार से M one into M two और plus N one into N two बराबर जो होता है ये शून्य होता है, ठीक है। इसलिए ऑप्शन नंबर हमारा जो है इस क्वेश्चन का सी करेक्ट आंसर होगा।
फोर्टी फाइव फोर्टी सिक्स का सी।
हाँ सी है। फोर्टी सेवन देखिए ये आपका क्वेश्चन, आपका फोर्टी सेवन क्वेश्चन जो है आपका, ये भी आपका बोर्ड मॉडल साबित हो सकता है। चूँकि यदि किसी रेखा का डायरेक्शन रेशियो दिया हुआ है, ठीक है, यानी कि यहाँ पर आप जो है ये माइनस एटीन को आप ए कह सकते हो, ठीक है, और ये ट्वेल्व को आप बी कह सकते हो, और ये माइनस फोर को आप सी कह सकते हो, ठीक है। यहाँ पर करने के बाद सबसे पहले क्या कर लीजिए आप, ठीक है, इसको क्या है ना, इसका स्क्वायर रूट निकालना है, ठीक ना, स्क्वायर रूट निकालना है, यानी कहने का मतलब क्या है, एटीन का स्क्वायर रूट जो हो जाएगा तीन सौ चौबीस, और आपका बारह का स्क्वायर रूट हो जाएगा एक सौ चौवा, स्क्वायर हो जाएगा एक सौ चौवालीस और प्लस चार का हो जाएगा सोलह, ठीक है।
एक सौ एक सौ चौवालीस। तो ये आपका चार सौ चौरासी हो जाए
यानी चार सौ चौरासी, यानी इसका इसका स्क्वायर रूट आप निकालोगे तो इसका स्क्वायर रूट आ जाएगा कितना, बाईस आएगा जी, ठीक है।
तो बाईस, चौबीस, बाईस बाईस।
अब कुछ नहीं करना है कि माइनस अठारह बटा बाईस कर दीजिए, बारह बटा बाईस कर दीजिए और माइनस चार बटा बाईस कर दीजिए तो माइनस नौ बटा ग्यारह आएगा, फिर आपका छः बटा ग्यारह आएगा और माइनस दो बटा ग्यारह आएगा। तो इस हिसाब से ऑप्शन नंबर ए जो है इसका करेक्ट आंसर होगा।
ए
चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ना चाहेंगे।
फोर्टी एट,
ये भी क्वेश्चन, इस तरह का क्वेश्चन आपका बोर्ड एग्जाम में वी वी आई साबित हो सकता है, चूँकि दो प्लेन का न्यून कोण एंगल निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है ना कि डायरेक्शन रेशियो आप काउंट कर लोगे दोनों प्लेन का, ठीक है। यहाँ पर जैसे कि पहला इक्वेशन जो है two x minus y plus z plus eight बराबर जीरो, तो यहाँ ए वन बराबर जो है ये हो जाएगा दो और बी वन बराबर जो है हमारा हो जाएगा माइनस वन और ये सी वन है ना, ये सी वन बराबर जो हो जाएगा हमारा हो जाएगा एक। इसी प्रकार से दूसरे का भी आप कर लोगे तो ए टू बराबर जो होगा, ए टू बराबर हमारा जो होगा ये हो जाएगा वन, बी बी टू बराबर हो जाएगा वन और सी टू बराबर हो जाएगा टू। और यहाँ पे आप कॉस थीटा का फॉर्मूला यूज़ कीजिएगा तो इसके हिसाब से फोर्टी एट का जो आंसर आएगा ये सिक्सटी डिग्री आएगा, ठीक है, हाँ सिक्सटी डिग्री आएगा।
साठ डिग्री। चलिए।
देखिए फोर्टी नाइन क्वेश्चन जो है लीनियर प्रोग्रामिंग से लिया गया है, ऑब्जेक्टिव फंक्शन है उद्देश्य फलन है ना, कौन सा कहता है निम्नलिखित में कौन सा उद्देश्य फलन है, तो मेरे हिसाब से ऑप्शन नंबर जो है आपका सी जो है ये करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, जेड बराबर एक्स प्लस वाई। तो चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर, और ये आपका फिफ्टी नंबर क्वेश्चन जो है कहता है कौन सा व्यरोध नहीं है, यानी कि व्यरोध का मतलब क्या है कि जिसमें इनइक्वलिटी का चिन्ह नहीं लगा होता है वो विरोध नहीं होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो है ये करेक्ट आंसर आपका नहीं है, बी इसका करेक्ट आंसर नहीं है, नहीं ऑप्शन नंबर सी जो है, ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ये भी हमारा लीनियर प्रोग्रामिंग से क्वेश्चन लिया गया है, ठीक है। तो ये 55 नंबर जो है ये डायग्राम पर आधारित है। इसमें क्या है ना, हमारा सुसंगत क्षेत्र बनना चाहिए, असुसंगत क्षेत्र बनेगा। तो सुसंगत क्षेत्र का जो है ना हमारा अधिकतम और न्यूनतम वैल्यू निकल सकता है, लेकिन असुसंगत क्षेत्र का सिर्फ अधिकतम मान निकलेगा। तो यहाँ पे आप इसका आप इसका आप समीकरण खींच लेना आप एक्स एक्सिस पे, फिर ये दोनों का आप इक्वेशन खींच लेना, ठीक है। ये जो है हमारा जहाँ कट करेगा एक जगह कट करेगा जीरो फाइव और दूसरा है फाइव जीरो। आप यहाँ पर इस जेड बराबर इसमें वैल्यू रख के देख लीजिएगा किसका अधिकतम वैल्यू आता है। तो यदि यहाँ पर हम रखते हैं जीरो फाइव तो ये पाँच या पंद्रह आता है, इसलिए इस क्वेश्चन का ऑप्शन जो होगा बी होगा, ठीक है।
इक्यावन का बी।
फिफ्टी थ्री ये हमारा फिफ्टी टू ये हमारा बोर्ड मॉडल क्वेश्चन साबित हो सकता है।
Fifty two
ये प्रायिकता चैप्टर से लिया गया है, कंडीशनल प्रोबेबिलिटी इसको कहते हैं। ये होता है probability of E by F बराबर जो होता है हमारा होता है probability of E intersection F by probability F, यानी इस, इस क्वेश्चन का आंसर आपका बी होगा। चलिए ये क्वेश्चन आपका बहुत ही वी वी आई क्वेश्चन है जी, है ना, ये भी आपका प्रायिकता चैप्टर से लिया गया है फिफ्टी थ्री। इसका एक फॉर्मूला होता है जो आप लोग देख लीजिए, कहता है एक सिक्कों को दस बार उछाला जाता है, ठीक है, और ठीक छः छीत आने की प्रायिकता क्या होना चाहिए, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है। इस प्रकार का कैलकुलेशन होगा, चूँकि दस में से छः बार हमारा जो है आना चाहिए क्या चीत, यानी कि आपको हेड आना चाहिए, ठीक है, और इनटू आने की प्रायिकता क्या होगी, तो हेड आने की प्रायिकता वन बाई टू, और ये दस में से छः घटा दीजिए तो ये हो जाएगा चार, और इन टू वन बाई टू कर दीजिए, नहीं आने का यानी कि टेल आने का प्रायिकता भी होता है हाफ, और उस पावर छः कर दीजिए। इस प्रकार से इसका कैलकुलेशन कीजिएगा तो ऑप्शन नंबर सी जो है ना इसका करेक्ट आंसर होगा बाबू, ऑप्शन नंबर सी, यानी कि फिफ्टी थ्री का ऑप्शन नंबर सी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पे जो है फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर जो है ये हमारा बाइनरी ऑपरेशन से लिया गया है, यहाँ कुछ नहीं करना है, पहला ऑपरेशन दूसरा का मतलब है पहला का घात तीन और दूसरा का घात तीन, तो यहाँ दो ऑपरेशन तीन है तो ये हो जाएगा दो पे घात तीन और प्लस हो जाएगा तीन पे घात तीन, कैलकुलेशन कर दो तो तीन तीन नौ तीन सत्ताईस और प्लस आठ यानी थर्टी फाइव, थर्टी फाइव इसका आंसर होगा, ठीक है, नहीं option number A correct answer होगा, ठीक है।
A
फिर अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ना चाहेंगे हम। अगला क्वेश्चन जो है ये कुछ ठीक ठाक क्वेश्चन है, कहता है A dot A cross A, तो ए क्रॉस ए का वैल्यू जीरो होता है, इसका डॉट प्रोडक्ट लीजिएगा तो इसका आंसर आएगा डी, ठीक है।
जीरो.
फिर हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ना चाहेंगे। ये क्वेश्चन बाबू जो है ना काफ़ी वी वी आई क्वेश्चन है जी, फिफ्टी सिक्स है ना, चूँकि ये जे के आई और इस तरह से ब्रैकेट लिया रहेगा, इसका मतलब देख लीजिए आप लोग नहीं जानते हैं जान लीजिए, जे डॉट ये हो जाएगा के और यहाँ पे क्रॉस जो होगा आई होगा, ठीक है। इस प्रकार से, इस प्रकार से वॉल्यूम निकाला जाता है, ठीक है, किसी पाइप का वॉल्यूम इस प्रकार से निकाला जाता है, तो के डॉट आई, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है ना, ये सर्कुलर ऑर्डर में चलिएगा तो ये हमारा आएगा, इसका वैल्यू जो आएगा हमारा आएगा जे, ठीक है। तो जे डॉट जे इसका वैल्यू आपका वन हो जाएगा, नहीं ऑप्शन नंबर सी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है।
Fifty eight.
Fifty seven
Thirty इसको काटिए।
फिफ्टी सेवन, ठीक है, फिफ्टी सेवन की ओर हम बढ़ना चाहेंगे तो फिफ्टी सेवन नंबर क्वेश्चन जो है यहाँ पे क्या है, जे क्रॉस के, ठीक है। तो यदि आप इस साइक्लिक ऑर्डर को बनाओगे, ठीक इस प्रकार से, ये हो गया हमारा आई, ये हो गया हमारा जे और ये जो हो गया हमारा के, ठीक है। देख लेते हैं जे क्रॉस के, जे क्रॉस के जो होगा आई होगा, तो यहाँ होगा आई और क्रॉस है आपका आई, ठीक है। तो आई क्रॉस आई यानी कि सेम यूनिट वेक्टर है, इसका जीरो आंसर आएगा। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर होगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
Fifty eight.
Fifty eight, fifty eight question जो है ना आपका बाइनरी से लिया गया है। इसमें कहता है A square plus B square, ये बाइनरी ऑपरेशन है, तो ये मेरे हिसाब से क्या है ना कि आपका साहचर्य होगा, ठीक है, आपका साहचर्य होगा। इस क्वेश्चन का आंसर जो होगा सी होगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, फिफ्टी नाइन, ठीक है, ये आपका एनसीईआरटी बुक से क्वेश्चन लिया गया है और ये प्रायिकता चैप्टर से है और इसका ऑप्शन नंबर जो है डी करेक्ट आंसर होगा। अब है लास्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन हमारा जो है आपका लिया गया है रिलेशन चैप्टर से। इसमें क्या कहता है, तुल्यता संबंधों की संख्या जो होगी वन टू शामिल करने के बाद टू होगी।
चलिए, तो आज का सॉल्यूशन ख़त्म हुआ। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद लगा आया होगा। अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। और स्टूडेंट्स, हमारी टीम इस बार के बोर्ड के एग्जाम के लिए प्रीवियस ईयर सेट सॉल्यूशन दे रही है और हमारी टीम सीधे सीधे मैं कहना चाहूँगा कि हमारी टीम खुद का नोट्स बनाती है और ये नोट्स आपको 90 परसेंट क्वेश्चन एग्जाम में लड़ता है, क्योंकि पिछले साल जो है वो 90 परसेंट क्वेश्चन यहाँ से लड़ा था। तो आप हमारे इस नोट्स को खरीद सकते हैं। Six two double zero seven three three eight five eight ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, आप इस पर कॉल भी कर सकते हैं और आपको ऑल सब्जेक्ट का नोट्स प्रोवाइड किया जाएगा। मात्र चार सौ निन्यानवे रुपया इसका प्राइस है और जिसमें हम आपको पाँच सब्जेक्ट का नोट्स देने वाले हैं। जी हाँ स्टूडेंट्स, इस नोट्स में आपको objective, long question, short question, previous years book का सॉल्यूशन और जितने भी गेस्ट क्वेश्चंस वगैरह रहेंगे वो इस नोट्स में आपको प्रोवाइड किया जाएगा। तो जल्दी जल्दी से आप हमें संपर्क करें और इस वीडियो को जितना चाहो उतना दोस्तों के साथ शेयर कर दो, आपके लिए भी बढ़िया होगा और आपके दोस्त भी देख लेंगे कि इस बार जो आपका एग्ज़ाम होने वाला है उसमें किस तरह के सवाल पूछे जाएंगे। Okay students.